Hello friends, cooking with Poonam Sangwan के चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो आज हम भंडारे जैसे बगैर लहसुन प्याज की kaddu ki sabji बनाएंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को भी Subscribe कर लीजिए। और ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनी है। तो चलिए सब्जी बनाने की तैयारी करते हैं। तो सब्जी के लिए यहाँ पे मैंने आधा कटा हुआ कद्दू लिया है। तो अब कद्दू को काट लेंगे और कद्दू को सब्जी यहाँ पे छिलके के साथ ही बना रही हूँ। भंडारे में, शादियों में ये सब्जी छिलके के साथ ही बनाई जाती है। और यहाँ पे मैं बगैर लहसुन प्याज से बना रही हूँ और भंडारा जैसा ही टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे कद्दू को मैंने काट लिया है और काटने के बाद में जो कद्दू में बीज और गुद्दा है उसे हटा लेंगे। और हटाने के बाद में अब कद्दू को काट लेंगे। तो यहाँ पे कद्दू को का पीस बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने बारीक बारीक भी नहीं करा है, ज़्यादा मोटा भी नहीं, मीडियम साइज में काट लिया है। काटने के बाद में अब लेंगे एक कढ़ाई और कढ़ाई में कटा हुआ कद्दू डाल देंगे। और डालने के बाद में अब इसमें डालेंगे आधी चम्मच हल्दी और आधी चम्मच से कम नमक डालेंगे और एक गिलास पानी। और पानी डालने के बाद में अब गैस के ऊपर उबलने के लिए रख देंगे। दो से तीन मिनट तक उबालना है, ज़्यादा नहीं उबालना है। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट में मेरा कद्दू उबल के तैयार हो गया है। अब एक छलनी में निकाल लेंगे। छलनी में निकालने के बाद में अब सब्जी की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी है, गैस को ऑन कर लिया है। एक बड़ा चम्मच, दो बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है। तेल अच्छे गर्म होने के बाद में अब यहाँ पे डाल दी मैंने एक चम्मच सौंफ। और सौंफ को पकने के बाद में अब इसमें डालेंगे मेथी दाना। मेथी दाना यहाँ पे मैंने पानी में भिगो के दस से पंद्रह मिनट पहले पानी में भिगो के रख दिया था। तो यहाँ पे भिगी हुई मेथी दाना डाल देंगे। तो यहाँ पे मेथी दाना मैं भिगो के डाल रही हूँ। भिगो के डालने से तेल में डालते ही एकदम से ये पकेगी नहीं। तो ज़्यादा तेल गर्म होता है तो वैसे सूखी मेथी डालते हैं तो एकदम से पक जाती है और काली पड़ जाती है। तो इसमें यहाँ पे काली भी नहीं होगी और अच्छे से पक भी जाएगी। तो यहाँ पे मेथी दाना और सौंफ हल्का सा पक गया है। पकने के बाद में अब इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी डालने से भी kaddu ki sabji में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे कस्तूरी मेथी डालने के बाद में अब डालेंगे मीडियम साइज़ का एक टमाटर। तो यहाँ पे मीडियम साइज़ का टमाटर को मैंने काट लिया है और दो से तीन हरी मिर्ची। तो हल्का सा अब हरी मिर्ची और टमाटरों को पका लेंगे। तो अगर दोस्तों आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर गैस के आँच को मीडियम पर रखेंगे। तो मीडियम आँच को पर टमाटर और हरी मिर्चियों को पका लेंगे। तो यहाँ पर टमाटर और हरी मिर्च हल्का सा पक चुके हैं। पकने के बाद में अब इसमें डालेंगे मसाला। मसाला यहाँ पर नॉर्मली मसाला डाल रही हूँ। तो मसाला में अब इसमें डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर। तो यहाँ पर मैंने आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ली है और आधी चम्मच हल्दी और आधी चम्मच से कम नमक। नमक पहले भी डाल दिया था और दो चम्मच धनिया पाउडर। तो अब अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में अब इसमें डालेंगे आधी चम्मच से कम गरम मसाला। तो यहाँ पर गरम मसाला मैं कम ही यूज़ करती हूँ, तो अब मैं यहाँ पे आधा चम्मच से कम गरम मसाला डाला है और एक चम्मच डाल दिया है आमचूर पाउडर। तो अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब इसमें डाल लेंगे आधी चम्मच काला नमक। इससे सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा आएगा। अच्छे से मिक्स कर दिया है और मीडियम आंच के ऊपर मसालों को पका लेंगे। दो से तीन मिनट, दो से तीन मिनट में मसाला पक जाएगा। तो अभी मसाले में हल्का सा पानी डालेंगे। तीन से चार चम्मच पानी डाल दिया है तो मसाला जलेगा नहीं। तो यहाँ पर मसाला अच्छे से पक चुका है और अब पकने के बाद में अब इसमें खट्टा मीठा स्वाद के लिए डालेंगे एक चम्मच क्रश कराया हुआ गुड़ और एक चम्मच चीनी। और चीनी और गुड़ को अच्छे से मिक्स कर लिया था, अच्छे से मेल्ट हो गया था। अब डाल दिया है उबला हुआ यहाँ पे कद्दू। तो अब कद्दू को दो से तीन मिनट के लिए मीडियम आंच के ऊपर पका लेंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुका था, कद्दू अच्छी तरह से पक चुका है। और पकने के बाद में अब इसे हल्का सा चम्मच से फोड़ लेंगे।
तो यहाँ पे kaddu ki sabji बनके रेडी हो गई है और देखने में भंडारे जैसी और शादी, ब्याह शादियों में बनने वाली सब्जी ही रेडी हुई है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी में सब्जी को सर्व कर रही हूँ। तो अगर आपको kaddu ki sabji पसंद आई हो तो कमेंट करना। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी में सर्व कर लिया है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और कमेंट करना। धन्यवाद।